नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए जो कहीं पर जॉब करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, ये वीडियो उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है जो लोग कहीं पर जॉब करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। जी हाँ दोस्तों, मैंने कहा अभी कि ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग कहीं पर जॉब करते हैं। तो आप लोग कहेंगे कि क्या भाई तेरे वीडियो देखने से हमें जॉब में प्रमोशन मिल जाएगा? मेरे वीडियो देखने से जॉब में प्रमोशन नहीं मिलेगा, लेकिन मैं वीडियो में जो बातें बताऊंगा अगर उसे फॉलो करोगे तो आपको जॉब में प्रमोशन ज़रूर मिलेगा। अब आप कहोगे हम लोग तो सुबह नौ से पाँच जॉब करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप जॉब को जॉब की तरह करते हैं। अगर आप जॉब को अपना कर्तव्य समझें, जिम्मेदारी समझ कर करें तो आपको प्रमोशन डेफिनेस डेफिनेटली मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, मैं ऐसी एक सच्ची घटना से आपको रूबरू कराने जा रहा हूँ जो जुड़ी हुई है रतन टाटा से। रतन टाटा को तो आप सभी लोग जानते ही, मुझे नहीं लगता कि उनके बारे में मुझे कुछ बताने की ज़रूरत है, बस उनका नाम ही काफ़ी है। जी हाँ दोस्तों, रतन टाटा एक बार अपने प्लेन से कहीं जा रहे थे। अब अमीर आदमी से कभी भी कहीं भी आ जा सकते हैं। एक बार वो कहीं जा रहे थे, तभी अचानक रास्ते में उनका प्लेन ख़राब हो गया, वो भी जंगल में। तो उन्होंने अपने पीए से कहा, भाई पास के शहर में जो अपना जीएम है, जो पास जो शहर के जो जो शहर पास में हो उसके जीएम को लाइन में लीजिए। तो उन्होंने पीए उन्होंने उसके पीए ने जो है वहाँ के जीएम को कनेक्ट किया, उनसे जी जीएम से बोला कि जो है रतन टाटा साहब का प्लेन जो है ख़राब हो गया है, हम पास के जंगल में हैं। तो जीएम के पास जैसे ही फ़ोन गया, उसे तो बहुत खुशी हुई कि आज मैं टाटा साहब से मिलूँगा। जी हाँ, आज मैं टाटा साहब से मिलूँगा। बढ़िया मस्त सूट बूट पहनकर तैयार होकर चले अपने ड्राइवर के साथ जंगल में। वहाँ पर साथ में जो है हेलीकॉप्टर को रिपेयर करने के लिए साथ में एक मैकेनिक को भी लेकर गए थे। तो उन्होंने रतन टाटा साहब के पास गए बहुत हड़बड़ी में, जी हाँ सर आपका प्लेन बस ठीक हो जाएगा, मैं मैकेनिक को लेकर आया हूँ। रतन टाटा साहब ने कहा कोई बात नहीं, ठीक है, हो जाएगा। फिर टाटा साहब ने सोचा कि अब जीएम ने बोला कि प्लेन को ठीक होने में चार पाँच घंटे लगेंगे। तो उन्होंने कहा चार पाँच घंटे तक क्या करें? तो उन्होंने कहा पास में कोई फैक्ट्री हो तो चलो वहाँ का दौरा कराते हैं। तो जीएम ने कहा चलो चलिए सर ठीक है। फिर दोनों निकले, ड्राइवर भी जो है गाड़ी अस्सी नब्बे में कुदा रहा है क्योंकि पीछे टाटा साहब बैठे हैं, उसे भी जोश है, वो भी अपनी गाड़ी बहुत स्पीड में कुदा रहा है। फिर पास ही में एक फैक्ट्री में पहुँचे, वहाँ पे गेट पे ही उनकी गाड़ी को रोक दिया गया। गेट कीपर जो वॉचमैन होता है वो तंबाकू मलते हुए आया और बोला कहाँ? तो ड्राइवर ने बोला अंदर जाना है। तो उन्होंने बोला गेट पास है? नहीं। ड्राइवर ने बोला नहीं। वॉचमैन ने बोला गेट पास होना तो अंदर जाना। ड्राइवर बोला पीछे साहब बैठे हैं। वॉचमैन बोला मैं कुछ नहीं जानता, गेट पास होना तो अंदर जाना। फिर उन्होंने दो तीन बार बोला तो बस वॉचमैन तो एक ही एक ही सेंटेंस याद किए हुए था, गेट पास होना तो अंदर जाना।
तो फिर जीएम उतरे और उन्होंने कहा कि रतन टाटा साहब बैठे हैं गाड़ी में, हमें जाने दो, मैं भी इसी कंपनी का एम्प्लॉय हूँ। तो उन्होंने कहा, मैं किसी टाटा वाटा साहब को नहीं जानता, आपके पास गेट पास होना तो अंदर जाना। उन्होंने कहा, मैं भी जीएम हूँ, मैं किसी को नहीं जानता, बोले गेट पास होना तो अंदर जाना। तभी फिर जीएम जो है पैर पटकते हुए गए, गेट पास बनवाया और अंदर गए। तभी कुछ देर बाद अनाउंसमेंट हुआ, जो वॉचमैन था उसका नाम लेकर अनाउंस किया गया माइक में कि ये जो वॉचमैन है ये मुझे कैबिन में आकर मिले। फिर वो वॉचमैन जो है अंदर जा ही रहे, तभी थोड़ी देर बाद फिर से अनाउंस हुआ कि वॉचमैन जो है ऑडिटोरियम में आकर मिले। तो वॉचमैन भी सोचने लगा, भाई किसी बड़े आदमी से पंगा ले लिया, अब तो मेरी नौकरी गई। वही सोचते सोचते अंदर गया, ऑडिटोरियम में गया तो वहाँ पे रतन टाटा साहब ने उसका सम्मान किया और बोला कि हम सब तो सिर्फ जॉब ही कर रहे हैं, ये अपना काम कर रहे हैं, जो अपने काम को ज़िम्मेदारी के साथ में कर रहे हैं। फिर टाटा साहब ने उस वॉचमैन को शॉल से सम्मानित किया। सो सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ।